Welcome in KR Classes, मैं हूं के आर भोरा। हम पढ़ रहे हैं BasicPhysics यानी भौतिक विज्ञान। प्रीवियस लेक्चर में हमने कवर किया Trignometric Functions, उसमें साइन और कोस की, टेन की और बाकी जो छह फंक्शन हैं ट्रिग्नोमेट्रिक के यानी त्रिकोणमिति के, उनके थीटा की वैल्यू लिमिटलेस करके यानी कितनी भी ले सकता हूँ उन वैल्यू पर हमने उन फंक्शन की वैल्यू निकालना सीखा। अब किसी भी वैल्यू पर मैं फंक्शन की वैल्यू डिफाइन कर सकता। तो हमने जो देखा था उसमें मैंने क्या बता, क्या बताया था, जैसे ये मेरा एक्सिस और इस सर्किल की रेडियस कांस्टेंट जो हाइपोटेन्यूज थी, ठीक है। मैं एक लाइन ये ड्रॉ करता हूँ, एक लाइन ये ड्रॉ करता हूँ, ये मेरा जीरो डिग्री है, यहाँ से आएगा 360 डिग्री हो जाएगा, एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस, ये मेरा 90 डिग्री, ये मेरा 180 डिग्री और ये मेरा 270 डिग्री। इसको मैं बोल सकता हूँ थीटा, इसको 90 प्लस थीटा, इसको 180 प्लस थीटा, इसको 270 प्लस थीटा, इसको थीटा बोल दो या 360 प्लस थीटा बोल दो, ठीक है। इतना हो गया था। तो इन पे वैल्यू क्या क्या आई थी, यहाँ पर ये कोऑर्डिनेट था, इस कोऑर्डिनेट की वैल्यू थी कोस ऑफ थीटा और साइन ऑफ थीटा। जिसने लेक्चर नहीं लिया लेक्चर ले लो, प्रीवियस लेक्चर। जब 90 प्लस थीटा हुआ था तो कोस मेरा चेंज हो गया था साइन के अंदर, साइन मेरा कोस के अंदर चेंज हो गया था, और ये मेरा माइनस, क्योंकि माइनस परपेंडिकुलर माइनस हो गया था। और इस केस में माइनस का cos of theta and minus का साइन ऑफ थीटा, और इस केस में जो था वो था कोस ऑफ थीटा और साइन ऑफ थीटा, और इसमें कोस माइनस, ये था साइन ऑफ थीटा और माइनस कोस ऑफ थीटा। तो ये सब हमारा हुआ था प्रीवियस लेक्चर में। तो मैं जैसे लिख लेता हूँ कि मेरा जो साइन थीटा था, मैं कोस थीटा या साइन थीटा लेके चलता हूँ। ये मेरा जैसे फर्स्ट क्वाड्रेंट हो गया, ये मेरा सेकंड क्वाड्रेंट, यानी पूरे 360 को मैंने चार भागों में डिवाइड कर लिया है। ये मेरा थर्ड क्वाड्रेंट नब्बे नब्बे डिग्री के, और ये मेरा फोर्थ क्वाड्रेंट चतुर्थांश।
तो साइन थीटा था, ये फ़र्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर है साइन थीटा, उसके बाद साइन थीटा चेंज हुआ कोस ऑफ़ थीटा में, कोस ऑफ़ थीटा, उसके बाद कोस ऑफ़ थीटा चेंज, जो साइन थीटा था कोस ऑफ़ थीटा में चेंज हुआ, फिर माइनस साइन थीटा, माइनस का साइन थीटा, और उसके बाद माइनस कोस ऑफ़ थीटा। इसका मतलब क्या हुआ कि ज़ीरो से लेके अगर 90 डिग्री एंगल हुआ तो ये वैल्यू देगा। अगर साइन की, ये किसकी बात चल रही है, ये पूरे साइन के फ़ंक्शन की बात चल रही है, साइन फ़ंक्शन की। और अगर 90 से प्लस हुआ, 90 टू 180 तक ये वैल्यू देगा। उसके बाद साइन जो साइन की वैल्यू है 180 टू 270 ये वैल्यू देगा, और ये देगा 270 टू 1360 ये वैल्यू। समझे? तो ये मेरे साइन के फ़ंक्शन की वैल्यू हुई। अब देखो, हमारा आज का मेन मोटो है ग्राफ बनाना, इन फ़ंक्शन के फुल्ली ग्राफ चाहिए मेरे को। दूसरी चीज क्या हुई, देखो फ़र्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर देखो साइन की जो वैल्यू होती है साइन के फ़ंक्शन की, जब मैंने जीरो टू नाइन्टी लिया था उस केस में ये वैल्यू जीरो टू वन थी, जीरो टू वन, और इसका ग्राफ था, वो ग्राफ था जैसे ये जीरो था और ये मेरा नाइन्टी डिग्री था, तो ये ग्राफ यहाँ तक था। और अगर मैं कोस की बात करता हूँ तो कोस की वैल्यू ज़ीरो डिग्री टू 90 डिग्री पर ये वैल्यू जाती थी वन टू ज़ीरो की तरफ। और इसका जो ग्राफ था अगर मैं यहीं बनाऊं तो वो ग्राफ था लाइक दिस. तो ये कोस का था और ये साइन का था। अच्छा जी, तो यहाँ देखो, अब मैं क्या करता हूँ, इस साइन का मैं इस थ्रू ग्राफ बनाता हूँ। दूसरी चीज़ आपने पढ़ा होगा कि साइन थीटा इसके अंदर प्लस होता है, इसके अंदर बी प्लस होता है, इसके अंदर माइनस होता है, इसके अंदर माइनस होता है। ऑल स्टूडेंट वो वाला फंडा था ना उसके। यहाँ पर ये साफ साफ दिख रहा है साइन थीटा यहाँ पर कन्वर्ट हुआ कोस थीटा के अंदर। जब साइन थीटा की वैल्यू जीरो टू वन है, ऑल पॉजिटिव वैल्यू है 90 डिग्री तक, तो सिंपल सी बात है यहाँ पर भी कोस थीटा, कोस थीटा की वैल्यू भी जीरो टू वन तक, अगर एंगल मेरा पॉजिटिव है तो एंगल मैं इस तरह बढ़ाता रहूंगा, 90 से प्लस जाएगा, इसमें भी साइन पॉजिटिव ही रहेगा, क्योंकि कोस की वैल्यू क्या है वन टू जीरो तक, इसमें माइनस है ही नहीं। तो यहाँ पर साइन मेरा पॉजिटिव, यहाँ पर साइन मेरा पॉजिटिव, जैसे यहाँ पे आए तो साइन मेरा कन्वर्ट हो गया माइनस साइन थीटा के अंदर, और साइन थीटा की वैल्यू वन जीरो टू वन होती है, बट माइनस साइन थीटा की वैल्यू ज़ीरो टू माइनस वन होगी। क्या होगी? ज़ीरो टू माइनस वन। उस केस में साइन मेरा नेगेटिव हो गया। यहाँ पर देखो कि साइन मेरा चेंज हुआ माइनस कोस ऑफ़ थीटा, और कोस ऑफ़ थीटा की वैल्यू होती है वन टू ज़ीरो और माइनस कोस थीटा की value minus one to zero. इसका मतलब यहाँ साइन फिर मेरा नेगेटिव हो गया। Sine positive positive negative negative. Cos देख लो, यहाँ पर जो कोस की वैल्यू थी तो कोस मेरा यहाँ पर क्या है? पॉजिटिव है, ठीक है। यहाँ पर कोस गया साइन में कन्वर्ट हुआ, तो साइन में कन्वर्ट हुआ तो साइन की वैल्यू तो वन टू ज़ीरो यानी ऑल पॉजिटिव रहती है ज़ीरो टू नाइन्टी डिग्री में, पीछे एंगल में जाएँगे तो माइनस हो जाएगी। उस केस में भी क्या होगा? Zero to one, but minus लगा हुआ है तो कोस की वैल्यू यहाँ माइनस हो जाएगी। जैसे ही कोस अब यहाँ पहुंचेगा इस क्वाड्रेंट के अंदर तो कोस बदल जाएगा माइनस कोस थीटा के अंदर, तो यहाँ पर भी कोस की वैल्यू क्या हो जाएगी? माइनस हो जाएगी। और जैसे इस क्वाड्रेंट में आएगा तो कोस मेरा चेंज होगा साइन थीटा में, और साइन थीटा की वैल्यू क्या होती है? ज़ीरो टू वन पॉजिटिव, तो यहाँ पर कोस मेरा पॉजिटिव। उसके बाद देखो अगर टेन की बात करता हूं तो टेन के केस में देखो टेन में क्या होगा? साइन अपॉन कोस, साइन मेरा पॉजिटिव, कोस मेरा पॉजिटिव, टेन मेरा भी पॉजिटिव ही रहेगा, तो ये टेन के केस में पॉजिटिव। यहां देखो साइन और कोस दिन में दोनों में से कोई भी एक माइनस हुआ तो टेन मेरा नेगेटिव हो जाएगा, तो टेन मेरा नेगेटिव हो गया। यहां पर देखो साइन और कोस दोनों ही क्या है? नेगेटिव नेगेटिव है, तो इनका जब डिवाइड करूंगा यानी इसका रेशो लूंगा तो ये माइनस माइनस प्लस, तो यहां पर टेन मेरा फिर पॉजिटिव हो जाएगा। और यहां पे आने के बाद टेन साइन और कोस, कोस माइनस में है तो यहां पर टेन मेरा फिर नेगेटिव होगा। तो देखो ये यहां से ये भी समझ में आ गया कि फर्स्ट क्वाड्रेंट में साइन पॉजिटिव, सब पॉजिटिव है, सब पॉजिटिव। सेकंड में ओनली साइन पॉजिटिव है, थर्ड में ओनली टेन पॉजिटिव है, और फोर्थ में ओनली कोस पॉजिटिव है। समझ में आया ये? रटने की जरूरत नहीं, रट्टा हाँ इतना ठीक है कि याद रखने के लिए वो चीज़ें अच्छी है, पर कैसे आई वो ये रहा। अब मैं इसका ग्राफ बनाता हूँ। ये मेरा साइन का फंक्शन है, इस प्रकार चल रहा है, जीरो से लेके 360 तक मुझे वैल्यू मिल जाएगी। उस हिसाब से मैं एक ग्राफ ड्रॉ करता हूं, वो देखते हैं अपन ग्राफ। तो देखिए साइन का फंक्शन का ग्राफ देखो, ये वैल्यू मैं बताई थी अभी, ये वैल्यू जो है अगर साइन की वैल्यू अगर थीटा यानी साइन थीटा, ये साइन 90 प्लस थीटा, ये साइन 180 प्लस थीटा और ये साइन 270 प्लस थीटा, और यहाँ पे जो थीटा की रेंज है वो है जीरो टू नाइन्टी डिग्री। लो कितना सिंपल है, ये सब हो चुका है ना। तो अब हम अपना ग्राफ देखते हैं। तो ग्राफ के लिए क्या चाहिए? दो एक्सिस। दो एक्सिस कौन कौन से होंगे कि मेरे को फंक्शन की वैल्यू चाहिए। फंक्शन मेरे पास है यानी एफ जो मेरे पास है वो है साइन ऑफ थीटा, क्लियर? यहाँ पर ये थीटा की वैल्यू कुछ भी हो सकती है, यहाँ पर थीटा की, और जो मेरा थीटा है दूसरा वेरिएबल, ये वेरिएबल है। क्लियर? तो दो एक्सिस यहाँ से मिलेंगे, तो एक एक्सिस मैं ड्रॉ करता हूँ, जैसे ये रहा और ये रहा, ये मेरा वाई एक्सिस, ये मेरा एक्स एक्सिस, ये मेरा वाई एक्सिस नेगेटिव, ये मेरा एक्स एक्सिस नेगेटिव, ये मेरा ओरिजिन। क्लियर? अच्छा जी, पहले यहाँ पे चलते हैं। थीटा जीरो से लेकर 90, तो जीरो से लेकर 90 तक क्या बताया मैंने, मैं पहले एंगल रख लेता हूँ। तो यहाँ पर जैसे मेरा 90 है, यहाँ पर मेरा 180, यहाँ पर मेरा 270, यहाँ पर मेरा 360। कोई दिक्कत यहाँ तक तो बिल्कुल नहीं। और यहाँ पर जो वैल्यू है, मैंने बताया था साइन की जो वैल्यू है, ये साइन की वैल्यू है वो वन तक, वन तक ही जाती है वैल्यू, बट अभी देख भी लेंगे आप। देखो साइन थीटा अगर जीरो से लेकर 90 तक था तो मेरा साइन का ग्राफ कैसा बनता था, साइन का ग्राफ था वो मेरा बनता था, ये मेरा 90 था तो 90 तक वैल्यू जाती थी जीरो से लेके और वन की तरफ। तो ये ग्राफ तो यहीं पे जाएगा सीधा, तो ये मेरा ग्राफ हो गया, लो जी, ये मेरी 90 डिग्री पर, और ये वैल्यू जो है ये मेरी वन। जैसे ही 90 प्लस होगा तो 90 प्लस होगा, साइन का फंक्शन मेरा कोस के फंक्शन की तरह बिहेव करेगा, क्योंकि sine 90 plus theta cos of theta होता है। और मैं कोस का जब ग्राफ देखता हूं तो वो जो मेरा ग्राफ होता है, तो थीटा की वैल्यू देखो यहाँ पे थीटा की वैल्यू क्या पुट होगी, जीरो से लेकर 90 तक। अगर मैं 10 लेता हूं तो ये टोटल कितना हो गया 100, 20 लेता हूं 110, 120, कितना तक चलेगा 180 तक जाएगा। 180 के बाद ये फंक्शन काम करेगा, उसके बाद ये फंक्शन काम करेगा, समझ रहे हो? तो है ये साइन की वैल्यू ही, साइन थीटा तक देख लिया था, ये साइन के 90 से ऊपर की वैल्यू देगा, ये 180 से ऊपर की वैल्यू देगा, 270 से ऊपर की वैल्यू देगा। तो sine 90 plus theta cos theta काम करेगा। और कोस थीटा किस प्रकार काम करता है कि जीरो ये जीरो है और ये 90 डिग्री था, तो मैंने क्या बताया थीटा की वैल्यू 90 तक है, तो यहाँ पर थीटा जीरो से लेके 90 ही पुट होगा, तो यहाँ से लेके 1 होगी और 1 से डाउन जाएगा, ये मेरी 1 वैल्यू। तो ये ग्राफ अब यहाँ बनेगा 90 प्लस पे कोस, और कोस की वैल्यू जाती है 1 से लेके 0। लो जी, सिंपल है ना ग्राफ। जैसे ही 180 पे पहुंचे, 180 पे जाते ही वैल्यू 180 प्लस थीटा, 180 प्लस का थीटा, और 180 प्लस थीटा मतलब माइनस साइन थीटा के बराबर। अगर ये वैल्यू, ये ग्राफ साइन थीटा का है तो माइनस साइन थीटा का ग्राफ किस प्रकार होगा? माइनस साइन थीटा का ग्राफ होगा, जो माइनस का साइन का ग्राफ है वो होगा, क्योंकि सारी साइन की वैल्यू अगर यहाँ पर जीरो टू वन जा रही थी तो ये वैल्यू अब जाएगी जीरो से माइनस वन की तरफ, यानी माइनस वन से जीरो की तरफ एंगल बढ़ेगा, माइनस वन आएगा फिर जीरो तक, जीरो से माइनस का वन। तो जीरो से लेके माइनस वन क्या होगा, ये मेरा जीरो और ये मेरा माइनस का वन और ये मेरा नाइन्टी डिग्री, तो ये हो जाएगा ग्राफ ये रहा, ये मेरा माइनस का वन। तो ये का ये ग्राफ यहाँ बनेगा। अगर मान लो माइनस वन मेरा यहाँ पर है इस, तो ये ग्राफ जाएगा ऐसे। लो जी, ये टू सेवेंटी पर। जैसे ही 180 270 के बाद अगर एंगल बढ़ाऊंगा वो माइनस कोस थीटा की तरह बिहेव करेगा और माइनस कोस थीटा का ग्राफ होगा, माइनस कोस ऑफ थीटा का ग्राफ। देखो अब जब कोस थीटा की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक जा रही है, वन से लेके जीरो तक जा रही है, तो माइनस साइन कोस थीटा की वैल्यू माइनस वन से जीरो की तरफ, तो माइनस वन कहाँ होगा, जैसे माइनस वन ये मेरा ये रहा और ये मेरा नाइन्टी डिग्री, तो जी माइनस वन से जीरो की तरफ ये वाला ग्राफ, इसको यहाँ रख दो। अब वापस से अगर 360 की बात आती है तो जीरो और 360 सेम लेवल पर आते हैं, तो यही वैल्यू साइन 360 डिग्री प्लस थीटा की वैल्यू होगी। तो 360 साइन थीटा की तरह है, ये वाला फंक्शन है, तो वापस ऐसे ही बिहेव करेगा और ये वापस ऐसे जाता हुआ ऐसे जाएगा ग्राफ। 360 के बाद जो एंगल आएगा 90 जब ऐड करूंगा इसके अंदर तो फिर ये वाला फंक्शन बनेगा, उसके बाद फिर ये, फिर ये, फिर वापस 720 डिग्री के बाद वापस से वो फंक्शन आ जाएगा। तो साइन का जो एक्चुअल फंक्शन होगा वो होगा ये साइन ऑफ थीटा का, ये मेरे थीटा है और ये मेरा साइन का फंक्शन हो गया।
किसी को कोई दिक्कत? यहाँ तक ग्राफ में किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं। तो साइन का फंक्शन, अगर मैं ये वैल्यू को माइनस करूं, थीटा माइनस होते हुए जाएंगे ये माइनस की तरफ, तो वो क्वाड्रेंट का ध्यान रखना पड़ेगा। जैसे क्वाड्रेंट कैसे था, चतुर्थांश, तो चतुर्थांश के अंदर ये मेरा फर्स्ट था, ये सेकंड था, ये थर्ड था, ये फोर्थ था। मैंने क्या बोला, यहाँ साइन मेरा पॉजिटिव, यहाँ साइन मेरा क्या होगा, वापिस से पॉजिटिव, यहाँ साइन मेरा नेगेटिव और यहाँ साइन मेरा नेगेटिव। तो देखो ये फर्स्ट क्वाड्रेंट है, ये सेकंड है, ये थर्ड है, ये फोर्थ है। तो जब थीटा इस प्रकार बढ़ेगा, थीटा की वैल्यू, तो देखो zero to ninety first quadrant में साइन प्लस है, लो जी प्लस है वैल्यू। सेकंड क्वाड्रेंट में 90 टू 180 वैल्यू फिर प्लस है, लो जी फिर प्लस है। इसके बाद वैल्यू माइनस है, लो जी माइनस है, उसके बाद वैल्यू माइनस है और ये माइनस है। उल्टा चलूंगा नीचे की तरफ तो ये मेरा माइनस थीटा माइनस का 90 हो जाएगा ये। उस केस में देखो कि जैसे ही माइनस में जाऊंगा साइन की वैल्यू माइनस आएगी, लो जी साइन की वैल्यू माइनस, उसके बाद फिर माइनस आएगी, फिर माइनस रहेगी, उसके बाद फिर पॉजिटिव आएगी, ये मेरी पॉजिटिव और ये मेरी फिर पॉजिटिव। तो अगर नेगेटिव में भी मैं एंगल को लूंगा तब भी मेरे ग्राफ बनेगा। ये मेरा साइन थीटा का ग्राफ है, थीटा की अनलिमिटेड वैल्यू पर। अब एंगल ले लो चाहिए कितने, 1500, 2000, 15000, 20000, ये फंक्शन वैल्यू देगा। क्वाड्रेंट वाला समझ में आया, चतुर्थांश वाला कैसे ये ग्राफ बना साइन थीटा का। ये वैल्यू जो है ये मेरी हो जाएगी माइनस का 90, ये माइनस का 180, ये माइनस का 270 और ये माइनस का 360। माइनस और प्लस ये क्या बता रहा है, ये रोटेशन है, वो रोटेशन एंटी क्लॉकवाइज है, ये वाले जो भी सारे हैं ये रोटेशन है एंटी क्लॉकवाइज, मतलब इसमें क्लॉक के विपरीत दिशा में जा रही है, और ये जो सारे हैं ये है क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज। साइन का फंक्शन समझ में आया सभी को? अब चलते हैं कोस के फंक्शन की तरफ। तो अब कोस का जो फंक्शन है, देखो कोस के केस में, यानी मेरे जो कोस ऑफ थीटा है ये कोस ऑफ थीटा चेंज हुआ था सेकंड क्वाड्रेंट में 90 प्लस लेते ही ये वैल्यू आई थी माइनस का साइन ऑफ थीटा। जैसे थर्ड क्वाड्रेंट में गया तो 180 प्लस थीटा पर ये वैल्यू आई माइनस का कोस ऑफ थीटा, और 270 पर ये वैल्यू आई थी साइन ऑफ थीटा। इसका मतलब ये हुआ कि अगर कोस की वैल्यू थीटा की वैल्यू थीटा रखता हूँ तो थीटा ही है। अगर कोस की वैल्यू को अगर मैं 90 प्लस थीटा करता हूँ तो ये वैल्यू आती है, और कोस की वैल्यू समझ में आ रहे हैं? प्रीवियस लेक्चर देखो, उसके अंदर मैंने कराया हुआ है ये 180 डिग्री प्लस का थीटा और ये कोस की वैल्यू है 270 प्लस थीटा। <clears throat> ये पूरा जो फंक्शन है ये फंक्शन है कोस का, जिसके अंदर थीटा की लिमिट है वो है जीरो टू नाइन्टी। इन्हीं एंगल का यूज करके मैं इतने सारे एंगल बना सकता हूँ। 360 पर वापस से ये यहाँ चला जाएगा, कोस 360 प्लस थीटा वापस से वही फंक्शन बने। <clears throat> इतना आया समझ में? अब ग्राफ देखें, कोस का ग्राफ, तो देखो ये मेरा वाई एक्सिस, ये मेरा एक्स एक्सिस, ये मेरी 90 डिग्री वैल्यू, ये 180, उसके बाद ये 270, ये 360, 360 डिग्री। अच्छा जी, तो जब थीटा की वैल्यू स्टार्ट होगी जीरो से तो कोस जीरो क्या होता है? वन। कोस जीरो क्या होता है? वन। चलो जी, ये मेरी वैल्यू वन है। तो जीरो से लेके 90 तक मेरा फंक्शन करेगा कोस थीटा काम, और कोस थीटा का जो फंक्शन था ग्राफ, उसका ग्राफ था <clears throat> ये वन थी वैल्यू, ये 90 डिग्री था, तो ये जो फंक्शन होगा वो होगा ये, यानी वन टू जीरो। ये यहाँ ड्रॉ कर देता हूँ, वन टू जीरो। जैसे ही 90 प्लस होगा, और कोस 90 पे वैल्यू कितनी होती है? कोस 90 पे वैल्यू होती है वन। 90 के बाद, तो 90 के बाद फंक्शन काम करेगा ये, यानी माइनस का साइन थीटा, और माइनस का साइन थीटा भी देखा था, माइनस का साइन थीटा ग्राफ कैसा होता है? माइनस जीरो से लेके माइनस वन की तरफ, जीरो से माइनस वन की तरफ। लो जी, ये मेरा जीरो से लेके माइनस वन आ गया, ये माइनस का वन। उसके बाद 180 के बाद जैसे ये 180 आ गया मेरा, 180 पे माइनस वन, और 180 के बाद वैल्यू आएगी प्लस थीटा करते ही वैल्यू आएगी माइनस कोस थीटा की, और कोस थीटा की कहाँ से कहाँ तक जाती है? वन टू जीरो तक। माइनस कोस थीटा की माइनस वन टू जीरो, तो ये मेरा माइनस वन, ये मेरा जीरो, और माइनस वन से जीरो की तरफ।
270 प्लस थीटा, तो 270 के बाद जाऊंगा तो वापस से साइन थीटा की तरह काम करेगा और साइन थीटा की वैल्यू जीरो टू वन तक जाती है। तो ये मेरा जीरो और ये मेरा वन। उसके बाद 360 प्लस थीटा, 360 प्लस थीटा पर वापस मेरा फंक्शन कोस थीटा की तरह काम करेगा और कोस थीटा की वैल्यू वन टू जीरो, तो ये मेरा वन है और ये वापस से जीरो की तरफ, फिर ये नीचे, फिर ऐसे ही चलता रहेगा। तो ये मेरा कोस थीटा का फंक्शन हुआ। ये दूसरा, अगर मैं माइनस में लेके चलूँ तो देखो, तो ये फर्स्ट क्वाड्रेंट था, ये सेकंड था, ये थर्ड था और ये फोर्थ क्वाड्रेंट था। ये मेरा यहाँ पे फर्स्ट क्वाड्रेंट है, ये सेकंड, ये थर्ड और ये फोर्थ। तो देखो कोस यहाँ पर पॉजिटिव था, कोस यहाँ पर क्या था, पॉजिटिव, यहाँ पर कोस नेगेटिव, अभी तो पढ़ाया, यहाँ पर कोस फिर नेगेटिव और यहाँ पर कोस पॉजिटिव। तो देखो फर्स्ट क्वाड्रेंट में वैल्यू पॉजिटिव है, सेकंड के अंदर वैल्यू नेगेटिव है, थर्ड के अंदर वैल्यू नेगेटिव है, फोर्थ के अंदर वैल्यू पॉजिटिव है। जब ये रोटेशन इस प्रकार हो, अगर रोटेशन उल्टा हो, रोटेशन उल्टा हो तो उस केस में तो जो मेरा ये मेरा फर्स्ट क्वाड्रेंट नेक्स्ट जो बनेगा तो उस केस में ये बनेगा माइनस की तरफ, तो ये मेरा हो जाएगा वापस से फोर्थ क्वाड्रेंट। देखो ये फोर्थ, वन के बाद वन टू थ्री फोर, फिर one two three four, one two three four, ऐसे ही ये पीछे से चलता हुआ आ रहा है। ये थर्ड था, ये सेकंड था और ये वापस से फर्स्ट हो जाएगा। तो ये मेरे किसका ग्राफ है, कोस थीटा का ग्राफ है। किसका, कोस ऑफ थीटा का। साइन थीटा का ग्राफ हो गया, कोस थीटा का ग्राफ हो गया। जैसे जैसे हर जो वैल्यू है उसको सेटिस्फाइड कर रहा है, यानी जो हमने पूरे रूल्स पढ़े हैं, हमने जो जो निकाला है, हमने जो जो पढ़ा है, उन सबको सेटिस्फाई कर रहा है मेरा पूरा ग्राफ। ये वाला, ये पूरा ग्राफ है कोस ऑफ थीटा का। साइन का ग्राफ भी कोस थीटा ग्राफ था, यहाँ पे जैसे वन था और यहाँ पर साइन थीटा का जो ग्राफ था, देखो साइन का बना देता हूँ साथ में डॉट डॉट लाइन में, तो साइन का जो मेरा ग्राफ था वो जा रहा था ऐसे, ये ऐसे जा रहा था, यहाँ पे जीरो हो रहा था, यहाँ पे पॉजिटिव, यहाँ पे फिर ये, और उसके बाद यहाँ जाने के बाद ऐसा। तो ये मेरा साइन का ग्राफ था और ये मेरा कोस का ग्राफ।
अब नेक्स्ट हम देखते हैं इन ग्राफ के अंदर डोमेन, इनकी रेंजेज, यानी रेंज कहाँ तक जा रही है, इनकी डोमेन क्या है, क्या होता है डोमेन, वो सब इनके ग्राफ के थ्रू देखते हैं। फिर हम टेन का ग्राफ भी देखेंगे, इनवर्स फंक्शन के ग्राफ भी देखेंगे। तो मैं तीन ग्राफ देखता हूँ, साइन और कोस देख चुका हूँ, टेन का ग्राफ देखता हूँ, उसके बाद उनके डोमेन और रेंज की बात करूंगा। देखो साइन का जो फंक्शन था, मैं ओनली पॉजिटिव का ग्राफ बना रहा हूँ, तो ये मेरा था साइन का, ये वैल्यू यहाँ तक ही लेता हूँ। कोस का मेरा जो ग्राफ था, ये लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ मैं, ये मेरी 90 की है लाइन, ये मेरी 180 की लाइन है, ये जो मेरी लाइन है ये 270 की लाइन है, और ये जो लाइन है ये मेरी 360 की लाइन है डिग्री की। यहाँ पर मैं कोस का ग्राफ देखूंगा, उसके बाद मैं यहाँ पर मेरा टेन का ग्राफ देखूंगा। ये साइन का, ये कोस और ये टेन, ये मेरे थीटा है सब, थीटा ये थीटा, ये मेरी है 90 डिग्री की, ये 180 की, ये 270 डिग्री और ये 360 डिग्री। साइन और कोस का तो हम देख चुके हैं, कोस का बना देता हूँ। तो कोस का जो ग्राफ होगा वो जाएगा ऐसे, ये और ये, ये वैल्यू मेरी प्लस वन है, ये वैल्यू मेरी माइनस का वन है, ये वैल्यू माइनस वन है, ये वैल्यू प्लस वन है, ठीक है। अब आपको पता है साइन और कोस का जो डिवाइड है, यानी जो उनका जो रेशो है वो टेन थीटा के बराबर होता है। तो टेन बराबर जो टेन थीटा होगा वो होगा sine theta divide by cos of theta. Clear? तो देखो sine theta divide by cos theta, तो यहां से जो वैल्यू आई थी वो वैल्यू कैसे कैसी आएगी, जीरो डिग्री पर, थर्टी डिग्री पर, नहीं जीरो पर, और अभी मैं नाइन्टी देख रहा हूँ, नाइन्टी पर, उसके बाद वन एट्टी पर, उसके बाद टू सेवेंटी पर और थ्री सिक्सटी डिग्री पर। ये सब वैल्यू मुझे टेन की चाहिए। और यहाँ पर जो साइन की वैल्यू थी, तो मेरा जो साइन और टेन का, जो मेरा टेन का मैंने ग्राफ आपको बताया था, वो टेन का ग्राफ थीटा के केस में अगर, अ, जीरो टू नाइन्टी डिग्री था, उस केस में ये ग्राफ बना था, ये मेरा नाइन्टी डिग्री था, उस केस में ये वैल्यू ये जा रही थी ऊपर जाएगी, अनडिफाइंड थी।
और टेन की वैल्यू माइनस के अंदर। तो देखो यहाँ पर, तो ये जो ग्राफ था जीरो टू नाइन्टी तक, ये ग्राफ मेरा एज इट इज ऐसा ही जाएगा, ये मिलेगा नहीं यहाँ पे। क्यों? क्योंकि इस वैल्यू पर 90 डिग्री पर मेरा टेन अनडिफाइंड होता है, 90 डिग्री पर टेन थीटा मेरा अनडिफाइंड होता है। अगर मैं माइनस में लेके चलूँ इस ग्राफ को, यानी थीटा की वैल्यू मेरे माइनस हो, तो थीटा की वैल्यू माइनस के केस में देखो ये मेरा फर्स्ट क्वाड्रेंट हो जाएगा। क्वाड्रेंट की बात करता हूँ तो ये मेरा first, second, third and fourth. तो फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर जो वैल्यू होगी वो टेन की होगी पॉजिटिव, यहाँ पर होगी नेगेटिव, यहाँ पर पॉजिटिव और यहाँ पर नेगेटिव। तो देखो फर्स्ट क्वाड्रेंट ये रहा। उसके बाद नेगेटिव वैल्यू लूंगा, नेक्स्ट रोटेशन, उल्टा जब रोटेशन होगा तो ये फोर्थ क्वाड्रेंट, इसके अंदर वैल्यू क्या होगी, नेगेटिव होगी। और नेगेटिव वैल्यू होते ही ये वैल्यू ऐसे, ये इस 90 को भी टच नहीं करेगी, क्योंकि 90 डिग्री पर टेन की वैल्यू अनडिफाइंड आएगी। 90 डिग्री पर टेन की वैल्यू अनडिफाइंड आएगी। इसका मतलब ये हुआ यहां से लेके और यहां से इतनी रेंज से और इतनी रेंज, इन दोनों की इस साइड में जो टेन की वैल्यू है यहां पर अनडिफाइंड होगी और यहां पर भी अनडिफाइंड ही होगी। उसके बाद इन दोनों इंटरवल में वैल्यू मिलेगी, बट इन दोनों पॉइंट पर वैल्यू अनडिफाइंड रहेगी, 90 पर और 270 पर। 90 के बाद आएगा 180, 180 इस पर टेन की वैल्यू जीरो होगी। उसके बाद वापस से ये फंक्शन ऐसे ही जाएगा अनडिफाइंड की तरफ और ये फंक्शन वापस से अनडिफाइंड की तरफ, 180। उसके बाद 270 पर वैल्यू अनडिफाइंड है, अनडिफाइंड, इसके केस में भी अनडिफाइंड है। ये मेरा ग्राफ बनेगा ऐसे। तो जो टेन का ग्राफ है ये रहा 90 डिग्री, और टेन की जो वैल्यू थी वो भी जीरो से लेकर 90 तक क्या थी, जीरो। उसके बाद 45 लूँ और उसके बाद 90 लूँ तो यहाँ पर वैल्यू 1 आ रही थी, 45 पर वैल्यू क्या थी, 1 थी। तो 45 पर वैल्यू यानी ये रही, ये वैल्यू मेरी 1 होगी। और 0 पर वैल्यू मेरी क्या थी, 0 थी, क्योंकि साइन भी sine theta upon cos theta, तो साइन मेरा 0 होता है इसलिए 0 होगी। 90 के केस में ये वैल्यू मेरी अनडिफाइंड यानी इन्फिनिटी के केस में चली गई थी। उल्टा इस तरफ जाऊंगा तो भी यही होगा। 90 के बाद 90 पर अनडिफाइंड है, 90 के बाद यहां से लेके और यहां तक यानी 180 तक ये वैल्यू माइनस में रहेगी।
तो देखो ये मेरा पॉइंट था, उसके बाद ये 180 आएगा, 180 के बाद देखो ये वैल्यू मेरी माइनस रहेगी, उसके बाद 180 पर वैल्यू मेरी जीरो रहेगी, उसके बाद 180 से 270 तक ये वैल्यू पॉजिटिव रहेगी, तो 270 तक ये वैल्यू फिर पॉजिटिव है। ये मेरा 270 है और 270 पर अनडिफाइंड रहेगा मेरा फंक्शन। उसके बाद वापस से 360 पर जीरो वैल्यू हो जाएगी और वो माइनस वन से वेरी करेगी। तो ये मेरा साइन का फंक्शन, ये मेरा कोस का फंक्शन, ये मेरा टेन का फंक्शन। रूल वही फॉलो करेगा sine theta upon cos theta. कैसे? यहाँ पर साइन की वैल्यू जीरो है, यहाँ पर साइन की वैल्यू कोस की वैल्यू वन है, तो इसका इसमें डिवाइड दूंगा तो वैल्यू क्या आएगी? जीरो आएगी, तो मेरे को जीरो ही मिलेगा। यहाँ पर देखो 90 डिग्री पर इसकी वैल्यू वन है और इसकी वैल्यू जीरो है, और ये वन और ये जीरो, नीचे जीरो आ गए टेन के केस में, यहाँ जीरो और यहाँ वन, तो वैल्यू क्या होगी? अनडिफाइंड होगी। 180 के केस में देख लो, 180 जीरो क्यों है? क्योंकि 180 पर साइन 180 जीरो है और कोस 180 माइनस वन है, बट ऊपर तो जीरो है इसलिए टेन की वैल्यू जीरो होगी, तो ये जीरो हो गई। यहाँ देखो 270 पर, तो 270 पर ये वैल्यू माइनस का वन है और ये वैल्यू, ये वैल्यू माइनस की वन है, और जो कोस की वैल्यू है वो है जीरो, नीचे जीरो आ गया तो ये अनडिफाइंड हो गया, तो ये पॉइंट अनडिफाइंड है। तो ये तीनों जो केस है साइन के, कोस के और टेन के, ये तीनों ग्राफ हमें बनाने आ चुके हैं। साइन का ग्राफ हमने बना लिया, कोस का ग्राफ हमने बना लिया और टेन का ग्राफ हमने बना चुके। अब मैं इनके इनवर्स फंक्शन का ग्राफ देखता हूं। इनवर्स फंक्शन मतलब साइन का इनवर्स फंक्शन होता है कोस सेक, क्योंकि इनके रेशो एक दूसरे के इनवर्स होते हैं। कोस का होता है सेक और टेन का होता है कोट। तो साइन का इनवर्स फंक्शन कौन है? कोस सेक है। तो मैं साइन का फंक्शन देख लेता हूं, ये मेरा साइन, तो साइन का फंक्शन मैं यहां ड्रॉ करता हूं शॉर्टली। तो साइन का फंक्शन जीरो टू वन पे था, ये बढ़ता हुआ जा रहा है आगे की तरफ। यहाँ पर भी ऐसे ही ये वैल्यू साइन की बढ़ती हुई जाएगी। तो ये मेरा जो था ये था 90 डिग्री, ये था 180, ये था 270 और ये था 360। उसके बाद आगे बढ़ता हुआ रहेगा, ये 90 ऐड हो जाएगा, 180 ऐड हो जाएगा, सब कुछ। तो ये मेरा साइन का। अब मैं देखता हूँ कोसेक का ग्राफ। तो मैं इन लाइन को ड्रॉ कर लेता हूँ। ये मेरा 90 है यहाँ पे, ये मेरा 180 है, ये मेरा 270 है और ये मेरा 360 है।
और ये मेरे कोसेक की लाइन हो गई और ये मेरा थीटा की लाइन हो गई। ये जो वैल्यू है ये वन है प्लस का, और ये जो वैल्यू है ये माइनस का वन। यहाँ तक तो साइन के फंक्शन में तो किसी कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो ये कोसेक का है, कोसेक, और कोसेक जो होता है वो होता है साइन का इनवर्स, यानी साइन। तो देखिए फटाफट से, तो मैं यहाँ पर ये वन ड्रॉ कर देता हूँ, प्लस का वन, और ये मेरा माइनस का वन। जब वैल्यू साइन की जीरो पर वैल्यू कितनी है, जीरो। अब ये जीरो नीचे जाएगा तो ये वैल्यू अनडिफाइंड हो जाएगी, तो यहाँ पर पॉइंट मेरा अनडिफाइंड आएगा। यहाँ पर वैल्यू है वन, जब इसको 90 डिग्री पर वैल्यू वन है, इसको वन को नीचे डालूंगा तो कोस की वैल्यू आएगी, कोसेक की वैल्यू आएगी वन, यहाँ तक ठीक है। तो ये 90 डिग्री पर कोस मेरा वन आएगा। 180 डिग्री पर फिर जीरो हो गई वैल्यू, और जीरो पुट करूंगा तो कोस की वैल्यू, कोसेक की वैल्यू अनडिफाइंड आएगी, तो अनडिफाइंड इस पॉइंट पर भी अनडिफाइंड आएगा। इसका मतलब ये हुआ कि ये ग्राफ अनडिफाइंड, यहाँ पे अनडिफाइंड था, धीरे धीरे वैल्यू धीरे धीरे देगा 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 देगा, और ये कितना अच्छा ग्राफ, यानी इस पर अनडिफाइंड, इस पर अनडिफाइंड, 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 ऊपर की तरफ इंफिनिटिव, और बीच में 90 पर वैल्यू वन देगा। इसका मतलब ये ग्राफ इंफिनिटिव से आया, वन पे आके फिर इंफिनिटिव पे चला गया। नेक्स्ट देखो इस पॉइंट पर अनडिफाइंड रहेगा, नाइनटी टू सेवेंटी पर देखो, 270 पर वैल्यू माइनस वन है, तो इसकी वैल्यू क्या आएगी, माइनस का वन, तो मेरा पॉइंट यहां पे आ जाएगा 270 पर मेरा पॉइंट होगा ये। यहां पर अनडिफाइंड है ही, यहां पर मेरा वापस अनडिफाइंड होगा जीरो, थ्री सिक्सटी पर जीरो, और जीरो होते ही कोसेक अनडिफाइंड हो जाएगा इन्फिनिटिव। उसके केस में क्या होगा कि ये पॉइंट यहां पर है, तो ये जो वैल्यू है माइनस इन्फिनिटिव थी, अनडिफाइंड थी, यहां पे आने के बाद वापस है। तो ये ग्राफ कैसे बनेंगे, ग्राफ बनेंगे ऐसे। यहां पर भी सेम, ये ऊपर की तरफ था, यहाँ ये नीचे बनेगा ऐसे ही, ये ऐसे ऊपर बनेगा, ये नीचे। तो कोसेक का जो ग्राफ है ये कोसेक का ग्राफ साइन के ग्राफ से मैं इजीली बना सकता हूँ। बस मुझे रिलेशन पता होना चाहिए, साइन कोसेक के साथ क्या रिलेशन रखता है, व्युत्क्रम यानी इनवर्स है। तो देखो इनवर्स करने से वैल्यू अच्छी लगती है बट ग्राफ बिल्कुल चेंज हो जाता है इनवर्स करने से। कैसे? यहाँ पर ये फंक्शन वन था, देखो साइन का जो फंक्शन था वो बाउंड फंक्शन था, उसको बार बार बाउंड रख रहा था वन टू जीरो। यहाँ पर ये बाउंड है ही नहीं, क्योंकि अगर मैंने जीरो को बाउंड, जीरो जिसमें जिसमें जीरो पर वापस से फंक्शन को ला रहा हूं, अगर उस फंक्शन का इन्वर्स कर दिया तो वो जीरो बन जाएगा इन्फिनेटिव। तो ये मेरा जीरो इन्फिनेटिव बन गया, ये मेरा जीरो इन्फिनेटिव बन गया, ये मेरा जीरो इन्फिनेटिव बन गया। तो यहाँ पर ये फंक्शन आया, वन तक आया, वापस से चला गया, वन तक आया, वापस से चला गया। इसी फंक्शन में बात कर लेता हूं मैं डोमेन और रेंज की। देखो डोमेन और रेंज, जब साइन की बात करता हूं, डोमेन और रेंज, देखो रेंज का कनेक्शन होता है सीधा उस फंक्शन की वैल्यू से, फंक्शन की वैल्यू से, यानी जो मुझे फंक्शन की वैल्यू मिल रही है। और डोमेन का कनेक्शन होता है कि वो फंक्शन की वैल्यू जिन वेरिएबल पर डिपेंड कर रही है, तो ये आता है वेरिएबल की वैल्यू। तो डोमेन का कनेक्शन होता है वेरिएबल की वैल्यू से, और यहां पे वेरिएबल है अपना थीटा, और यहां पर जो फंक्शन है वो है मेरा साइन का फंक्शन और कोसेक का फंक्शन। समझ में आया डोमेन और रेंज? कुछ नहीं, डोमेन और रेंज सिर्फ ये है कि डोमेन का कनेक्शन है थीटा से, यानी वेरिएबल क्वांटिटी से, और ये तो मेरा जो साइन एक्स का ग्राफ था, यानी साइन थीटा का जो फंक्शन था, ये मेरा फंक्शन है और ये मेरा वेरिएबल है। तो जो मेरा डोमेन होगा इस केस में, तो डोमेन का मतलब क्या होता है कि उस वेरिएबल की वैल्यू पर अगर फंक्शन डिफाइंड है तो वो डोमेन के अंदर आएगा। समझ रहे हो कि इन थीटा को पुट करने पर साइन की कोई ना कोई वैल्यू मिले, बस अनडिफाइंड ना मिले, तो वो मेरा डोमेन होगा। और रेंज का मतलब क्या होता है? रेंज का मतलब होता है कि थीटा की सब वैल्यू पर, यानी थीटा की जितनी भी वैल्यू मैंने ली है उस पर फंक्शन की एक लिमिट कितनी आ रही है, मेरा फंक्शन कहां से कहां तक जा रहा है। ये दोनों सिंपल चीजें। डोमेन का मतलब है कि मेरा जो वेरिएबल क्वांटिटी जिस पर फंक्शन डिपेंड कर रहा है, उन वेरिएबल क्वांटिटी पर मेरा फंक्शन डिफाइंड होना चाहिए। अनडिफाइंड है तो वो डोमेन में पार्ट नहीं लेगा। और रेंज का मतलब क्या है कि जो जो वेरिएबल्स की वैल्यू है उस पर जो जो फंक्शन की वैल्यू आ रही है वो फंक्शन की वैल्यू की रेंज क्या है, परास, वो चीजें आती है रेंज के अंदर। अब देखो साइन थीटा, थीटा की हर एक वैल्यू पर साइन डिफाइंड है, ठीक है। तो, तो यहाँ पर जो मेरी डोमेन होगा वो डोमेन होगा माइनस इन्फिनिटिव टू इन्फिनिटिव। ये इंटरवल मैंने लगाया, यह है ओपन। ओपन का मतलब है ये दिखेंगे नहीं, ये, ये फिक्स नहीं है। क्लोज का मतलब होता है ये पॉइंट तो आएगा ही, अब इन्फिनिटी तो ओपन में ही आता है, क्लोज इंटरवल में नहीं आता है। जब मैं रेंज की बात करता हूं साइन के फंक्शन की, तो रेंज में देखो कि मेरा जो फंक्शन है वो फंक्शन थीटा की कोई भी वैल्यू रखूं वो ना तो वन से बड़ी होगी ना माइनस वन से छोटी होगी। इसका मतलब ये जो मेरी रेंज है ये माइनस वन से लेके वन तक जाएगी, इनके बीच में ही रहेगी, इससे बड़ी नहीं हो सकती। दूसरा माइनस वन भी मिलेगी वैल्यू और वन भी मिलेगी, इसलिए यहाँ पे क्लोज इंटरवल लगा गया। ये ओपन है, ये क्लोज है। क्लोज का मतलब ये वैल्यू इन्वॉल्व है, ओपन का मतलब ये वैल्यू इन्वॉल्व नहीं है। तो देखो ये थीटा की वैल्यू, डोमेन थीटा की वैल्यू, रेंज ये रही। तो साइन के फंक्शन में डोमेन कितना हुआ, कितना ही ले लो साहब, इन्फिनिटिव से माइनस इन्फिनिटिव, हर वैल्यू पर साइन की वैल्यू मिलेगी। और जो रेंज है, रेंज का मतलब क्या हुआ सर, ये जो फंक्शन की वैल्यू है ये यहाँ तक वन तक ही जा सकती है और यहाँ माइनस वन तक जा सकती है। तो माइनस वन भी मिल रहा है, वन भी मिल रहा है, तो ये रेंज हो गई साइन के फंक्शन की। अगर मैं मान लो आप कोस के, कोसेक के फंक्शन की रेंज और डोमेन देखूं, कोसेक के, तो देखो डोमेन फटाफट, ये देखो कि माइनस इन्फिनिटिव और वन पे जा रहा है और माइनस इन्फिनिट मतलब इन्फिनिटिव से वापस इन्फिनिटिव पे चला गया। तो जो ये वैल्यू है, कैसे कि ये पॉइंट छोड़ दो, इस पर अनडिफाइंड वैल्यू है, इस पर अनडिफाइंड वैल्यू है, इस पर अनडिफाइंड वैल्यू है। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये जीरो, ये वन एट्टी और ये थ्री सिक्सटी, इसको बोलते हैं पाई, इसको बोलते हैं टू पाई। इसका मतलब ये हुआ कि 180 डिग्री के मल्टीपल में, यानी पाई, 180 डिग्री को बोलते हैं पाई, तो पाई के मल्टीपल में देखो अठारह दूनी छत्तीस, तो ये दो पाई हो गया, तीन पाई, चार पाई, पांच पाई। इसका मतलब क्या हुआ कि हर ये हुआ, ये हुआ, तो हर 180 डिग्री के बाद, हर 180 डिग्री के बाद फंक्शन अनडिफाइंड है, तो वो थीटा की वैल्यू डोमेन में पार्ट नहीं करेगी। तो डोमेन कौन कौन से होंगे कि साहब थीटा की एक वैल्यू नहीं होनी चाहिए एन पाई, एन पाई का मतलब जीरो नहीं होनी चाहिए, वन पाई नहीं होनी चाहिए, टू पाई नहीं होनी चाहिए, थ्री पाई नहीं होनी चाहिए, फोर पाई और माइनस में भी नहीं होनी चाहिए। तो एन की वैल्यू क्या होगी, एन की वैल्यू होगी यहां पर minus infinitive to plus infinitive.
चाहे एन की वैल्यू माइनस में हो, चाहे एन की वैल्यू प्लस में हो, ये फ़ंक्शन अनडिफाइंड रहेगा इस वैल्यू पर, इसलिए ये वैल्यू डोमेन में पार्ट नहीं करेगी, बाकी जितनी वैल्यू बचेगी वो सब डोमेन में आएगी। क्लियर ये चीज यहाँ तक? और दिख भी रहा है मुझे साफ, यहाँ पे अनडिफाइंड है, यहाँ पे अनडिफाइंड है, इसका मतलब ये जो पॉइंट है ये पॉइंट पर फंक्शन डिफाइंड नहीं है और ये पॉइंट मेरे डोमेन में नहीं आएँगे। अब बात करते हैं रेंज की, कोसेक के रेंज की। तो देखो रेंज y की कौन कौन सी वैल्यू आ रही, तो y की वैल्यू इन्फिनिटी तक थी और एक तक है, तो लिख दो भाई कि साहब माइनस इन्फिनिटिव नहीं, इन्फिनिटिव से लेके और एक तक थी, और माइनस इन्फिनिटी नहीं दिख रहा बट एक तो मेरे को दिख रहा है, तो एक क्लोज में आ जाएगा। उसके बाद एक के बाद कोई वैल्यू नहीं मिलेगी माइनस एक तक, तो ठीक है साहब माइनस एक से फिर वैल्यू स्टार्ट हो रही है रेंज, और कहाँ तक जा रही है, ये रेंज जा रही है माइनस इन्फिनिटिव तक। ये लो, ये मेरी रेंज होगी। रेंज का मतलब कि ये डोमेन है, जितने भी डोमेन मैं पुट करूँगा उन पर जो फंक्शन आएगा वो फंक्शन ये आएँगे। देखो इन्फिनिटिव वन माइनस वन, इसका मतलब ये हुआ कि इन्फिनिटिव ये वैल्यू देखो y की वैल्यू यानी फंक्शन की वैल्यू वन तक आ रही है, वन के बाद वापस चली गई, यहाँ आया माइनस वन तक आया वापस चली गई। इसका मतलब ये जो पार्ट बच गया यहाँ पर तो फंक्शन की वैल्यू मिल ही नहीं रही, इसका मतलब वो रेंज में भी पार्ट नहीं होगा। मेरे फंक्शन की रेंज कितनी है, इन्फिनिटिव से वन और माइनस वन से माइनस इन्फिनिटी। इसका मतलब वन माइनस वन से लेके और वन तक, देखो क्लोज नहीं लगाया मैंने, ओपन लगाया, इसका मतलब ये इन्वॉल्व नहीं है, इन पर ये रेंज नहीं है, नहीं है। क्यों? क्योंकि रेंज में पार्ट नहीं होंगे, क्योंकि यहाँ पर कोई भी वैल्यू रखो कोसेक की वैल्यू कभी भी जीरो नहीं आएगी। क्या नहीं आएगी? कोसेक की वैल्यू ना जीरो आएगी, ना जीरो पॉइंट पंद्रह बीस पच्चीस तीस, जीरो पॉइंट में कुछ भी नहीं आएगी, ना माइनस जीरो पॉइंट में कुछ आएगी। वन आ सकती है, माइनस वन आ सकती है, माइनस वन से बड़ी कितनी आ सकती है, छोटी कितनी आ सकती है, और वन से बड़ी भी कितनी आ सकती है। क्लियर? डोमेन रेंज समझ में आया? इजी था ना डोमेन रेंज। तो डोमेन वो वैल्यू है जो उन पर, जिन पर फंक्शन डिफाइंड है। अनडिफाइंड है तो वो डोमेन में पार्ट नहीं करेगा। रेंज वो है कि डोमेन की वैल्यू यानी जितनी भी वेरिएबल वैल्यू है, जो वेरिएबल वैल्यू पर फंक्शन डिपेंड कर रहा है, वो वेरिएबल वैल्यू पर रेंज क्या आ रही है मेरे फंक्शन की। नेक्स्ट जो अपना ग्राफ आएगा वो आएगा कोस का। तो अब देखते हैं कौन सा फंक्शन कोस का फंक्शन था और कोस का होता है सेक। तो देखो मैं फटाफट से देख लेता हूँ, साइन कोस का भी और टेन का भी और कोट का भी, दोनों का, चारों का। तो कोस का जो फंक्शन है वो फंक्शन था ये, और ये वैल्यू वन से स्टार्ट हो रही थी, ये रहा, और यहाँ पर ये वैल्यू ऐसे जा रही थी। तो ये मेरा कोस का फ़ंक्शन था, और यहीं पर अगर मैं 90 लूँ, ये मेरा 180 है, ये मेरा 270 और ये मेरा 360। तो उस केस में अगर मैं मेरे कोसेक कोसेक के फ़ंक्शन को डिफाइन करूँ तो देखो सूख जाती है। देखो कि ये मेरा यहाँ पर मेरा प्लस वन है, ये मेरा माइनस माइनस का वन है, ठीक है। जैसा साइन का था वैसे ही, क्योंकि यहाँ पर भी सेम बन रखी है, बट ये जो शेप होगी, ये मेरा देखो वन है तो ये मेरा वन ही रहेगा, ये मेरा माइनस वन है तो ये मेरा माइनस वन ही रहेगा, ये मेरा वन है तो ये मेरा वन ही रहेगा, ठीक है। ऐसे ये मेरा माइनस वन है तो ये मेरा माइनस वन ही रहेगा। फर्क क्या पड़ेगा, ये पॉइंट जीरो अनडिफाइंड हो जाएगा, ये पॉइंट जीरो अनडिफाइंड हो जाएगा, ये पॉइंट जीरो अनडिफाइंड हो जाएगा, क्योंकि कोस जो होता है, सेक जो होता है वो कोस का उल्टा होता है। तो कोस जहां पर जीरो है वहां पर सेक अनडिफाइंड है। तो ये ग्राफ कैसे बनेगा, ये ग्राफ बनेगा यहां से, यहां से, यहां से आराम से आएगा और ये वैल्यू ये यहां से ये रहा, उसके बाद ये आएगा ऐसे। इजी है, बना के देखोगे आराम से बन जाएगा। जैसे साइन का बना था वैसे ही कोस का बनेगा। फर्क क्या पड़ेगा, डोमेन और रेंज का फर्क पड़ेगा। कैसे, देखो यहां पर मैं अगर डोमेन की बात करूं और रेंज की बात करूं कोस के फंक्शन की, तो डोमेन देखो, डोमेन का मतलब क्या हुआ, जहां पर वैल्यू डिफाइंड है। तो कोस के केस में तो हर वैल्यू पर फंक्शन की वैल्यू डिफाइंड है। इसका मतलब हुआ कि माइनस इन्फिनिटी से आप इन्फिनिटी तक कोई भी थीटा की वैल्यू लो, हर पे वैल्यू डिफाइंड होगी। बट रेंज की बात करता हूं तो रेंज वापस से माइनस वन से वन तक ही रहती है, तो इसको मैं क्लोज में लेता हूं। तो कोस की वैल्यू कहां से कहां तक, माइनस वन से लेके प्लस वन के बीच में ही रहती है। अब मैं कोस की यानी सेक की बात करता हूं तो सेक के केस में जो डोमेन है वो देखो जीरो पर, उसके बाद 90, यानी जो 90 डिग्री है, 90 के बाद फिर एक एक सौ अस्सी जोड़ दो, 90 के बाद फिर एक सौ अस्सी जोड़ दो, यानी मतलब क्या हुआ कि अगर जो थीटा है वो पाई बाई टू यानी 90 plus pi by two plus n pi यानी एन गुणा एक सौ अस्सी, बात दोनों से, और एन की वैल्यू यहां पर हो सकती है माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी तक।
देखो, और ये चीज नहीं होनी चाहिए। नहीं का मतलब कि इन वैल्यू पर पाई बाई टू प्लस, अगर एन की वैल्यू जीरो हुई तो नब्बे डिग्री, तो देखो ये नब्बे डिग्री जीरो हो रहा है कोस का फंक्शन, तो ये फंक्शन अनडिफाइंड रहेगा। इसका मतलब इन रेंज, इन डोमेन पर, इन थीटा की वैल्यू पर फंक्शन मेरा अनडिफाइंड होगा, इसलिए ये डोमेन में पार्ट नहीं करेंगे, इनके अलावा सब डोमेन में है। सिंपल था ना। और जब मैं रेंज की बात करूंगा तो इनकी रेंज की देखो, रेंज का मतलब क्या होगा, कहां से कहां तक वैल्यू। तो देखो ये प्लस वन तक है, ये माइनस वन तक है, तो सेम वही कि वैल्यू कि साहब इन्फिनिटिव से, इन्फिनिटिव से वन तक मिल रही है, वन से लेके माइनस वन तक नहीं मिल रही, और फिर माइनस वन मिल रहा है और उसके बाद माइनस का इन्फिनिटिव मिल रहा है, ये मेरी रेंज हो गई। तो यहाँ देख लो, माइनस इन्फिनिटिव से लेके वन तक आया, फिर इन्फिनिटिव पे चला गया, ठीक है साहब ये रेंज मिल रही है मेरे को। उसके बाद माइनस इन्फिनिटिव से वन पे आया, माइनस वन पे आया, फिर माइनस इन्फिनिटिव पे चला गया। इसका मतलब ये हुआ कि इन दोनों के बीच में ये जो इंटरवल है, यानी माइनस वन से लेके वन इंटरवल है, इस पर रेंज है ही नहीं, ना ही कोसेक ना ही सेक, दोनों ही फंक्शन की रेंज ये नहीं होती, बाकी ये रेंज होती है। फर्क क्या था उसके केस में, कोसेक के केस में थीटा एन पाई के बराबर नहीं होना चाहिए, इसके केस में थीटा जो है pi by two plus n pi के बराबर नहीं होना चाहिए, क्योंकि इन पॉइंट पर मेरी फंक्शन की वैल्यू अनडिफाइंड हो जाएगी और अनडिफाइंड डोमेन में पार्ट नहीं करता है। अब बचा मेरा टेन का फंक्शन, बचा मेरा टेन का और कोट का, यानी टेन का फंक्शन तो हो चुका है, बस कोट की बात करनी है, तो मिटा देता हूं, उसके बाद देखते हैं टेन का फंक्शन। टेन का फंक्शन और कोट का। तो टेन का फंक्शन क्या था, देखो अगर मैं ये ग्राफ बनाता हूं टेन का, तो टेन के फंक्शन में ये पॉइंट जीरो, ये नाइन्टी, ये वन एट्टी, ये टू सेवेंटी और ये थ्री सिक्सटी। नाइन्टी पर वैल्यू अनडिफाइंड थी, तो ये मेरा फंक्शन ऐसे और यहाँ से ऐसी, यहाँ पर मेरा फंक्शन ऐसे, यहाँ से आने के बाद फिर ऐसे, कितना मस्त फंक्शन है। यहाँ से फिर वैल्यू ये आएगी, वन पे आएगा और ये अनडिफाइंड। ये टेन के फंक्शन होते हैं। और जब मैं कोट की बात करता हूं तो कोट होता है टेन का इनवर्स, उल्टा। तो कुछ नहीं करना, सिर्फ आपको एक इनवर्स का फंडा पता होना चाहिए कि ये फंक्शन यहां पर जीरो है तो यहां पर ये अनडिफाइंड हो जाएगा, यहाँ पर अनडिफाइंड है तो ये फ़ंक्शन यहाँ पर ज़ीरो हो जाएगा, क्योंकि इन्फिनिटिव का उल्टा ज़ीरो होता है, ज़ीरो का उल्टा इन्फिनिटिव होता है, ये सबको पता ही है। तो देखो ये दोनों ऐसे होगा खेल कि जैसे मैं कोट कोट का ग्राफ देखूँगा तो ये जुड़ के यहाँ आ जाएँगे और ये दोनों खुल जाएँगे। तो देखो ये 90 का है, ये 180 का है, ये 270 का, ये 360 का। तो इस पॉइंट पर अब वैल्यू अनडिफाइंड नहीं होगी। तो इस पॉइंट पर अगर वैल्यू अनडिफाइंड नहीं है तो देखो ये जो वैल्यू है ये 90 हुआ, ये 180 हुआ, तो 90 पर अनडिफाइंड, ये अनडिफाइंड था, ये मेरा जीरो हो जाएगा। 270 पर मेरा जीरो हो जाएगी वैल्यू, इस पर वैल्यू मेरी जीरो हो जाएगी। यानी जहाँ 90 अनडिफाइंड था वहाँ पर 90 डिफाइंड यानी जीरो हो जाएगा। अच्छा, जब इसका इन्वर्स करूँगा तो ये जो फंक्शन है ये ऐसे आएगा ऊपर से ऐसे तरह, क्योंकि ये वैल्यू पॉजिटिव ही रहेगी। ये वैल्यू जीरो से लेकर नेगेटिव वैल्यू पॉजिटिव थी, तो अगर मैं उसका पॉजिटिव वैल्यू का इन्वर्स लूंगा तो वो पॉजिटिव ही रहेगी, और नेगेटिव वैल्यू का इन्वर्स लूंगा तो वो वैल्यू नेगेटिव ही रहेगी। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक पॉजिटिव थी तो ये सब वैल्यू पॉजिटिव और वो सब वैल्यू नेगेटिव। इसका मतलब ये हुआ कि ये पॉइंट अब जीरो अनडिफाइंड में चला गया और 180 अनडिफाइंड में चला गया। ऐसे ही 180 ये रहा अनडिफाइंड, ये तो ये ग्राफ बनेंगे ऐसे ऐसे, उसके बाद ये मेरा डिफाइंड हो जाएगा और ये ग्राफ बनेगा ऐसे। ये मेरा टेन का ग्राफ, ये मेरा कोट का ग्राफ। फटाफट से डोमेन और रेंज की बात कर लें तो इसका जो डोमेन है टेन का, तो देखो काफी जगह अनडिफाइंड आ रहा है, यानी 90, 270, उसके बाद 360 के बाद फिर 90। इसका मतलब ये हुआ कि 90 का मल्टीपल करूं, यानी डोमेन की जो वैल्यू है, जो थीटा की वैल्यू है, वो अगर pi by two, pi by two undefined हो गया, pi by two plus n pi, हाँ जी देखो एन की वैल्यू जीरो पुट करूंगा तो पाई बाई टू आएगा, नब्बे डिग्री आ गया। एन की वैल्यू दो पुट करूंगा, वन पुट करूंगा तो पाई बाई टू प्लस का पाई, तो पाई बाई टू प्लस का पाई यानी टू सेवेंटी अनडिफाइंड आ गया। इसका मतलब ये डोमेन में पार्ट नहीं करेंगे, इसको बोलते हैं 90 degree plus n into one eighty degree. तो देखो यहाँ पे 90 डिग्री आ रहा, 90 डिग्री, अगर एन की वैल्यू जीरो है तो 90 डिग्री पर फंक्शन डिफाइंड नहीं है, डोमेन में पार्ट नहीं लेगा, नहीं आ रहा है। उसके बाद 90 प्लस 180, तो 90 प्लस 180, तो 90 ये 90 ये 270 पे पहुंच गए, तो 270 पर वैल्यू अनडिफाइंड है, पार्ट नहीं लेगा। तो ये तो आ गया मेरी डोमेन, यानी डोमेन इनको छोड़ के सब डोमेन में आएंगे। अब बात करते हैं रेंज की इसकी। तो रेंज के केस में देखो कि वैल्यू इन्फिनिटी तक भी है और वैल्यू माइनस इन्फिनिटी तक भी है, वैल्यू जीरो भी है, यानी ये ग्राफ है माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी तक जा रहा है, तो माइनस इन्फिनिटी टू प्लस का इन्फिनिटी सब कि हर वैल्यू पर मिल तो रही है वैल्यू, यानी रेंज जो आ रही है मेरे फंक्शन की रेंज है वो माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी। कोट के केस में देखो, कोट के केस में जीरो अनडिफाइंड है, 180 अनडिफाइंड है, तो सिंपल सी बात है कि इसकी जो डोमेन है वो डोमेन थीटा की जो थीटा जो है इक्वल टू एन पाई नहीं होना चाहिए, यानी 180 का मल्टीप्लाई नहीं होना चाहिए। कैसे देखो, एन की वैल्यू जीरो तो जीरो आ गया, 180 तो 180 ये रहा, 180 टू टू थ्री सिक्सटी, थ्री सिक्सटी ये रहा, तो हर किसी पे वैल्यू अनडिफाइंड है, अनडिफाइंड अनडिफाइंड। इसका मतलब ये वैल्यू अगर नहीं है थीटा की तो वैल्यू अनडिफाइंड आ रही है और ये डोमेन में पार्ट नहीं करेंगे। बात करते हैं रेंज की, तो रेंज देखिए फटाफट से, माइनस इन्फिनिटिव नहीं, माइनस का इन्फिनिटिव प्लस का इन्फिनिटिव, तो रेंज वही होगी कि साहब माइनस इन्फिनिटिव से लेके प्लस का इन्फिनिटिव कहीं तक सब वैल्यू रेंज के अंदर आ रही है। तो टेन के फंक्शन, कोस के फंक्शन, साइन के फंक्शन, कोस सेक सेक, छह के छह फंक्शन के ग्राफ मैंने आपको बता दिए हैं, डोमेन मैंने बता दिया, रेंज आपको हो गया है क्लियर, थीटा की वैल्यू प्रीवियस लेक्चर में कैसे कैसे थीटा की वैल्यू लें, कहां पर क्वाड्रेंट प्लस होगा माइनस होगा, इन सब का बेसिक नॉलेज मैंने दे दी है। ग्राफ फंक्शन का जो ग्राफ था वो कंप्लीट हो चुका है बेसिक लेवल पर, जो जरूरी है इलेवेंथ और ट्वेल्थ में क्या क्या चीजें आनी चाहिए वो मैंने फंक्शन एंड ग्राफ के अंदर करवा दिया। जो नेक्स्ट लेक्चर होगा वो होगा डिफरेंशिएशन पर, यानी अवकलन पर। किस पर होगा? अवकलन पर, या फिर आ, हाँ अवकलन ही कराएंगे। अवकलन हो गया है, समाकलन बच गया आपका, यानी इंटीग्रेशन, डिफरेंशिएशन, इनका जो बेसिक है फॉर्म वो बताऊंगा मैं। उसके बाद हम इलेवेंथ और ट्वेल्थ के चैप्टर स्टार्ट करेंगे। अगर मैथमेटिकली कुछ भी और चीज़ रह जाती है तो वो जब मैं चैप्टर स्टार्ट करूंगा वहां पर मैथ का पोर्शन आएगा, तो मैं वहीं पर ही अलग लेक्चर बना के समझा दूंगा, अलग लेक्चर बना दूंगा। क्लियर? तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.